एरी मैया, जब शरीर में ज्यादा कष्ट हो तो माताएं क्या कहती हैं, हे भगवान अब तो ले ले। वो खुद भी कहती है और बाकी जो आसपास बैठी होती हैं वे यूं कहते हैं मट्टी समेट ले, अब दुख देखो। अच्छा, कहू के एक गोली लग गई होए और वो दुखी है रहो होए, चीख रहो होए, चिल्ला रहो होए, तो कहता है ना कि ले ले। और जिनके एक गोली ना लगी, बाण लगे हैं और कितने अनगिनत, हाथन में, छाती में, पावन में, है ना। यदि ने को हलत होंगे तो क्या हालत होते होगी, है ना। थोड़े भी हिलते होंगे तो मौत आई कि बाबा चलो बड़ी परेशानी है रही अब आप। बोले नहीं अभी नहीं जाना। फिर आई, बोली बाबा अब तो तुम्हें बहुत, तुम्हें देख के तुम्हें तो का कष्ट होगा, हमें कष्ट है रो, अब तो चलो। बाबा ने कहा अभी नहीं, और सुनो तुम बार बार मत आओ, तुम्हें कष्ट हो रहा है तो तुम अपने हमसे दूर रहो, हमें देखो ही मत। जब हमें जरूरत होगी तो हम तुम्हें बुला लेंगे। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं, जो लोग ये कहते हैं कि काल के सामने किसी की नहीं चलती, ऐसी बात नहीं है भैया। कुछ ऐसे महापुरुष भी इस धरती पे हुए हैं कि जिनके सामने काल की नहीं चलती। बात समझ में आ रही है ना? पितामह भीष्म के सामने तो काल की भी नहीं चल रही है। हाथ जोड़ के आती है मौत, काल हाथ जोड़ के आता है, बाबा चलो। बोले नहीं नहीं हम बुला लेंगे, अभी एक काम जरूरी रह गया है, मुझे वो करना है। अच्छा, ये सामर्थ्य कहां से आई? ए भैया भरतपुर वाले हो, ये सामर्थ्य पितामह भीष्म में कहां से आई वो मैं बताना चाहता हूं। पितामह भीष्म ने अपने बाप की सेवा के लिए अपने जीवन के सुखों को बलिदान कर दिया था। सबके कथा याद न हो तो मैं दोहरा दूं। जब पिताजी का दूसरा विवाह सत्यवती के साथ में होना था तो उसमें उसने शर्त रखी थी, शांतनु का जो विवाह होना था, उस सत्यवती के पिताजी ने ये शर्त रखी थी, क्या कि मेरे बेटी के जो बच्चे हैं वो राजगद्दी पर बैठें तो मैं ब्याह करूं, और नहीं ऐसी मारी मारी डोलेंगे, मैं ब्याह क्यों करूं। और तुम्हारा जो बड़ा बेटा है पितामह भीष्म, वो तो जो है बहुत यशस्वी है, तपस्वी है, गंगा का बेटा है, उसके सामने मेरी बेटी के बच्चों को कौन गिनेगा। ये बात जो है पितामह भीष्म को पता लगी कि मेरे पिता के सुख में मैं बाधा हूं। तो उन्होंने उसी समय भीष्म प्रतिज्ञा की कि मैं आजीवन गद्दी पर नहीं बैठूंगा, पहली प्रतिज्ञा। और दूसरी, यदि मेरे बेटे होंगे तो हो सकता है कोई हस्तक्षेप कर दें गद्दी में, इसलिए मैं आजीवन शादी ही नहीं करूंगा, अखंड ब्रह्मचारी रहूंगा। इस प्रतिज्ञा से उनके पिताजी इतने प्रसन्न हुए और उन्होंने वरदान दिया कि बेटा, तूने मेरे ऊपर इतना बड़ा ऋण कर दिया है कि मैं चुका नहीं सकता, और शायद ऐसा बेटा न भूतो न भविष्यति। अपना सारा जीवन का सुख त्याग दिया तूने, राज गद्दी त्याग दी, गृहस्थ जीवन त्याग दिया। मैं बड़ा खुश हूं और मैं तुम्हें इच्छा मृत्यु का वरदान देता हूं। जब चाहोगे तो मरोगे और नहीं चाहोगे तो तुम्हें काल भी मार न सकेगा। ये वरदान कहां से आया? माँ बाप की सेवा करने से। मैं उन बच्चों को कहना चाहता हूं, बच्चे लोग कहते हैं कि हमारे जीवन में महाराज ये बरकत नहीं हो रही, ये सफलता नहीं मिल रही, वो सफलता नहीं। अरे तुम्हारे घर में देवता बैठे हैं माँ बाप के रूप में, कभी पूजा, बरकत कहां से होगी, सुख कहां से आएगा? माँ बाप देवता के रूप में हैं और वो दुखी हैं तुमसे, और तुम चाहते हो कि हमारे जीवन में सुख आ जाए। सवाल ही पैदा नहीं होता साहब। और पितामह भीष्म को तो इच्छा, एक बात मैं आपको बताऊं, स्वर्ग का जो राजा इंद्र है ना, उसको भी इच्छा मृत्यु का वरदान नहीं है। एक बार ramayan में कहा है, कि जब राक्षस बहुत मर गए तो रावण ने सोचा कि एक काम किया जाए, ये जितने देवता हैं ना ये अमर हैं, ये मरेंगे नहीं, जिन्हें सेना में भेजो। बात समझ में आ रही है? ये मरेंगे नहीं, जिन्हें सेना में भेजो। अब सेना में ये भेज दे देवता, अब देवता रो मत जाए। किसी ने पूछा देवताओं से, तुम तो अमर हो रहे, तुम काय को रो रहे हो, तुम्हें काय को डर है? बोले मौत को डर ना, बोले तो बोले पिटवे को डर है। और बोले कम से कम मनुष्यों को, बंदरों को, भालुओं को, राक्षसों को ये कम से कम सुविधा तो प्राप्त है कि ज्यादा पिटो तो मर जाओ, लेकिन हम तो मरी ना सकते, पिटेंगे ही पिटेंगे। सोचिएगा, इनके लिए वो वरदान प्राप्त नहीं था जो पिता में भीष्म को प्राप्त है। किसके कारण? माता पिता की, बोलो बोलो, सेवा के कारण। जो व्यक्ति अपने माँ बाप का भक्त बनता है, माँ बाप की सेवा करता है, लक्ष्मी उसके चरणों में लोटपोट होती है, सफलताएं उसके चरण चूमती हैं, उसे फैल कौन कर सकता है? जो बेटा सुबह जग करके धरती माता के पांव छुए, फिर अपनी माता के पांव छुए, फिर अपने पिता और बाबा दादा इन सब के पांव छुए, इनके आशीर्वाद को लेके माथे पे जो चलेगा, अरे मृत्यु उसका बाल बांका नहीं कर सकती है। काल भी पहले आज्ञा लेगा। अच्छा, आप ये कहोगे कि भाई माँ बाप में खुद में इतनी शक्ति ना है तो वो हमें का आशीर्वाद देंगे? मेरी बड़ी प्यारी बात कहना चाहता हूं। एक छोटा सा सिपाही और आपने कोई रूल उल्लंघन करो, एक छोटा सा सिपाही आपको रोक देता है, आपसे वो ताकत में कम है, हाइट पर्सनालिटी में कम है, आपसे पैसा में कम है, लेकिन फिर भी आपको रोक देता है वो, क्योंकि वो ताकत सिपाही की नहीं है। बताओ, हाँ, पावर वहां से मिली हुई है, कानून की ताकत उसके पास है। ऐसे ही हर पिता को, हर मां को उस परमात्मा के संविधान की ताकत है कि वो आशीर्वाद दे सकते हैं। उसने बनाया है कि जो माँ बाप की सेवा करेगा वो फलेगा फूलेगा, लक्ष्मी उसके चरणों की दासी बनेगी।
सफलताएं उसके पांव चूमेंगी, लेकिन कोई ले ना जाने तब तो। हम लोग तो ये देखते हैं हमारे बाप जा लायक ही ना महाराज जी, हम करें का हैं, कब वो सिपाही जा लायक है तो वह चौराहे पे हैं, लेकिन उसकी पावर है, उसे परमात्मा से पावर मिली है, हैं? माँ बाप को परमात्मा से पावर मिली है भैया, है ना। तो जिन्होंने ये आशीर्वाद लिए हैं वो पिता में भीष्म की तरह काल को भी ललकार सकते हैं। और ये बात जो राम जी ने ramayan में कही है, जब परशुराम जी महाराज ने कहा कि क्यों रे तुम हो कौन जो मेरे से जवान लड़ा रहे हो, जिन्हें का सौ सौ लक्ष्मण, और बोले सामरो सो, बोले तुम जैसे तो मैंने जाने कितनी 21 वेर हैं काट काट के फेंक दे, तुम दो बालक मेरे सामने। तब राम जी ने कहा बाबा एक बार कालहु सन लरही, एक बार। हमें अपने माता पिता का आशीर्वाद प्राप्त है। एक बार के लिए काल भी आ जाएगा ना, हमसे जीत नहीं सकता, क्योंकि राम जी पिता के भक्त हैं, राम जी मां के भक्त हैं, हैं? तो जो माता पिता का भक्त है वही ये चैलेंज कर सकता है कि एक बार कालहु सन लरही, एक बार कालहु सन लरही। पितामह भीष्म ने कहा कि ए मौत, मैं तुझे बुला लूंगा जब जरूरत पड़ेगी। ठीक है। अब ये पांचों पांडव, द्रौपदी और भगवान श्री कृष्ण पितामह भीष्म से मिलने के लिए रणभूमि में आए, कुरुक्षेत्र में। चारों तरफ खबर फैल गई कि कृष्ण भगवान पांडवों के साथ पितामह भीष्म से मिलने आ रहे हैं। भक्त और भगवान मिलेंगे तो देखेंगे कैसे वार्तालाप होती है, हैं? देखेंगे कैसे दोनों का मिलन होता है। ऋषि मुनि भी संत महात्माओं का बड़ा जमघट लगा। उसके बाद पांचों पांडवों ने जब प्रणाम किया तो अर्जुन से पितामह भीष्म ने पूछा, क्यों बेटा तेरे रथ को हाँक भी बारो ना आयो का? बोले आए हैं बाबा, आपके थोड़े पीछे हैं।
भीष्म ने कहा सही जगह खड़े हैं, क्योंकि इन आंखों में इतनी पवित्रता नहीं रह गई है कि ये उनका दर्शन कर सकें, क्योंकि इन आंखों ने वो देखा है जो एक अच्छे महापुरुष को नहीं देखना चाहिए। तब तक भगवान सामने आ गए, बोले बाबा ऐसी बात नहीं है, आप जैसा महात्मा, आप जैसा साधु, आप जैसा व्रतधारी, आप जैसा सत्यवादी इस धरती पर कभी कभी कोई पैदा होता है, इसलिए मैं आपके दर्शन करने आया हूं। पितामह भीष्म की आंखें भर आईं कि आपने मेरे को दर्शन दे करके कृतार्थ कर दिया गोविंद। मेरे तो हाथ भी नहीं उठा सकता आपको प्रणाम करने के लिए, मेरा मन से प्रणाम स्वीकार करो। अर्जुन मुझे प्यास लगी है, जरा पानी पिला दो। अर्जुन का नाम नहीं लिया उन्होंने, उन्होंने कहा मुझे प्यास लगी है। इतने में बेहू आगे कौरव, सो दुर्योधन कहता है अरे जाओ सोने के कलश में पानी लाओ, पितामह को भीष्म को, पितामह को प्यास लगी है। पितामह ने कहा मुझे किसी के हाथ का पानी नहीं पीना, अब तो मुझे मेरी मां का पानी पीना है, गंगा का। अरे जाओ जाओ गंगा जी में से लाओ। बोले नहीं, मैं मेरे अर्जुन के द्वारा लाए हुए गंगा जल का जल पीऊंगा। अर्जुन रो रहा था कि आज मेरे बाणों से मेरे पितामह की यह हालत हुई है। हे विधाता, ऐसे दिन किसी को मत देना। जिन गोदों में एक बालक खेला हो और वही फिर बाण उनके ऊपर चलाए हों, ऐसे दिन कभी किसी को मत देना। बाबा मैं अभी पानी की व्यवस्था करता हूं, जल की व्यवस्था करता हूं। अर्जुन ने वहीं पर मां गंगा का आह्वान करके बाण छोड़ा और वहीं से गंगा मैया प्रकट हुई और सीधे पितामह भीष्म के मुखारविंद में। नाम पड़ा वाण गंगा, नाम पड़ा वाण गंगा।